Hello and welcome to the my new educational YouTube channel Ignite Desire Education. तो इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो है Non- renewable energy. इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम एजुकेशनल वीडियोस को अपलोड करते रहते हैं। So non renewable energy, non renewable energy अर्थात ऐसी एनर्जी जिसके इस प्रकृति में केवल सीमित संसाधन मौजूद है, यानी कि ये एक लिमिट में ही मौजूद है हमारी पृथ्वी पे। और एनर्जी को मोस्टली टू कैटेगरीज में बांटा गया है, यानी कि मेजर टू कैटेगरीज में, रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल। इससे पहले मैंने प्राइमरी और सेकेंडरी एनर्जी के ऊपर भी वीडियो बनाया है, सो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप प्लेलिस्ट पे जाकर देख सकते हैं। Non- renewable energy को एक्सचेंज नहीं किया जा सकता, यानी इसको रिप्लेस किसी दूसरी एनर्जी के द्वारा नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसका प्रयोग बहुतायत में होता है। Most of non-renewable energy sources are fossil fuel like coal, petroleum and natural gas. <clears throat> How it's made, यानी कि Non- renewable energy sources का निर्माण कहाँ से हुआ है। मैंने आपको पहले ही बताया कि most of non renewable energy sources are fossil fuel like coal, petroleum and natural gas. Carbon एक मुख्य एलिमेंट होता है जो कि इन फॉसिल फ्यूल्स में होता है। इनको बनने में काफ़ी समय लगता है, यानी करीब 300 मिलियन या से 360 मिलियन तक समय इनको बनने में लगा है। इसी समय जब भी कोई पेड़ पौधे या जानवर मृत होते थे तो उनके अवशेष ज़मीन के अंदर स्टोर हो जाते थे, जिनके ऊपर हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर में कई सालों तक दबाव पड़ता रहा। इसके कारण काफ़ी मात्रा में दबाव और हीट जनरेट हुई, जिसके बाद ये ही अवशेष फॉसिल फ्यूल के रूप में तब्दील हो गए, यानी ये इन्हीं के थ्रू फॉसिल फ्यूल का निर्माण हुआ है। इसी कारण इस प्रकार से बने हुए फ्यूल को फॉसिल फ्यूल कहा जाता है, क्योंकि फॉसिल का अर्थ अवशेष होता है। अब जानते हैं कि sources of non renewable energy, यानी कि यह किन रूपों में पाई जाती है non renewable energy. Coal, petroleum, natural gas और न्यूक्लियर एनर्जी चार प्रमुख सोर्सेस हैं नॉन renewable energy के। तो सबसे पहले बात करते हैं कोल।
कोयले को या कोल को जलाने के बाद उसमें से ऊर्जा उत्पन्न होती है। चाइना इस वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा कोल का उत्पादन करता है। ये करीब three billion ton per year coal उत्पन्न करता है। कोल का यूज़ होम हीटिंग और पावर प्लांट्स को चलाने के लिए किया जाता है। कोल का निर्माण पेड़ पौधों के थ्रू हुआ है, यानी कि पेड़ पौधों के अवशेषों से ही कोल का निर्माण हुआ है। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ कोल की, यानी कोयला कितने प्रकार का होता है। एंथ्रासाइट, बिटुमिन्स, सब बिटुमिन्स और लिग्नाइट। एंथ्रासाइट, एंथ्रासाइट में करीब छियासी से सत्तानवे परसेंट तक कार्बन होता है और ये सबसे ज़्यादा उत्तम क्वालिटी का कोल होता है, यानी कि ये हाई क्वालिटी कोल होता है सबसे ज़्यादा, most of. It's mainly used by metal industry. इसका यूज़ मुख्यतः मेटल इंडस्ट्री में किया जाता है। एंथ्रासाइट को जलाने में काफ़ी दिक्कत होती है और ये करीब short blue and smokeless flame के साथ जलता है। चाइना सबसे ज़्यादा एंथ्रासाइट का निर्माण करता है। इसके अलावा Russia, Ukraine, North Korea, South Africa, Vietnam, UK, Australia, Canada और यूएस भी एंथ्रासाइट का निर्माण करते हैं। बिटुमिन्स, बिटुमिन्स में कार्बन कंटेंट होता है sixty to eighty percent, ash content होता है six to twelve percent, heat content होती है करीब चौबीस से पैंतीस मिली जूल पर किलोग्राम। कलरेशन इसका ब्लैक या ब्राउन होता है। यूजेस, इसका use smithing coal, cooking coal, power generation के लिए किया जाता है। इसका भी निर्माण सबसे ज़्यादा चाइना में होता है। इसके अलावा America, South Africa, Russia Federation और ऑस्ट्रेलिया भी बिटुमिन्स कोल को पैदा करते हैं या यहाँ इनका प्रोडक्शन होता है। सब बिटुमिन्स, सब बिटुमिन्स में कार्बन कंटेंट 35 टू 45 परसेंट तक होता है। हीट कंटेंट 19.3 और 26.7 तक हो, परसेंट तक होता है। कलरेशन इसकी डल डार्क ब्राउन या ब्लैक और ब्राइट जेट ब्लैक होता है। इसका use steam electric power engine को बनाने के लिए किया जाता है। मेनली चाइना, अमेरिका और रशिया सबसे ज़्यादा सब बिटुमिन्स कोल का की पैदावार करते हैं। Lignite, lignite so next type of coal है लिग्नाइट। लिग्नाइट में carbon content 60 to 70 percent, ash content six six to nineteen percent, heat content 10 to 20 percent और कलरेशन इसका ब्राउनिश ब्लैक होता है। इसका use fertiliser, steam electric power generation के लिए किया जाता है। टॉप टेन कंट्रीज़ जो कि लिग्नाइट का प्रोडक्शन करती हैं वो है Germany, USA, Russia, Poland, Turkey, Australia, Greece, India, check Republic and Bulgaria. So ये कंट्रीज़ लिग्नाइट का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा करती है all over the world.
और अब next type of non renewable energy है petroleum. Petroleum source liquid form में होता है और इसको रिफाइन करने के बाद फ्यूल का निर्माण होता है। पेट्रोलियम का के से प्राप्त फ्यूल का यूज़ व्हीकल्स या वाहनों को चलाने के लिए, हीटिंग यूनिट्स और मशीन्स इत्यादि में किया जा सकता है। इसको कन्वर्ट करके प्लास्टिक तथा अदर मटेरियल्स भी बनाए जाते हैं। किसी भी वर्ल्ड वर्ल्ड में किसी भी कंट्री की इकोनॉमी और ग्लोबल पॉलिटिक्स में पेट्रोलियम का बहुत बड़ा हाथ होता है। गल्फ़ कंट्रीज़ जिनके पास काफ़ी मात्रा में पेट्रोलियम और क्रूड ऑयल है, सो इसका फ़ायदा वो ग्लोबल पॉलिटिक्स में उठाती हैं। <clears throat> पेट्रोलियम को सर्वप्रथम ऑयल ड्रिलिंग के थ्रू निकाला जाता है, इसके बाद इसको रिफाइंड किया जाता है, देन ये रिफाइंड होता है डिफरेंट काइंड ऑफ फ्यूल्स में, जिनके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। सो पेट्रोलियम ड्रिलिंग की कुछ तस्वीरें। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के बारे में बात करते हैं, यानी कि पेट्रोलियम को रिफाइन करने के बाद जो प्रोडक्ट्स उसमें से निकलते हैं। तो सबसे पहले इनको टू कैटेगरीज में बांटा गया है, पहला है फ्यूल और दूसरा है अदर प्रोडक्ट्स। सो फ्यूल्स में butane, diesel fuel, fuel oil, gasoline, kerosene, liquid liquefied natural gas, liquefied petroleum gas और प्रोपेन। अदर प्रोडक्ट्स में micro crystalline wax, napalm, naphtha, naphthalene, paraffin wax, petroleum jelly, petroleum wax, refined asphalt और रिफाइंड बिटुमिन हैं। सो पेट्रोलियम वेस्ट के थ्रू ओवर सिक्स थाउजेंड आइटम्स का निर्माण कराया जाता है, जिनमें fertilisers, flooring, perfume, insecticide, petroleum jelly, soap, vitamins and some essential amino acids का निर्माण पेट्रोलियम के वेस्ट के थ्रू कराया जाता है। Top countries that produce petroleum are United States, Saudi Arabia, Russia and Iraq. So next Non- renewable energy का सोर्स है natural gas. Natural gas natural gas एक प्रकार का हाइड्रोकार्बन होता है जिसका यूज़ हीटिंग, कुकिंग और इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए किया जाता है। ये एक प्रकार का मिक्सचर मिक्सचर होता है गैसेस का या हाइड्रोकार्बन गैसेस का, जैसे मीथेन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सभी नेचुरली एटमॉस्फेयर में होती हैं और इनका यूज़ ही natural gas as a fuel करता है। Natural gas reserves are deep inside the earth near other solid and liquid hydrocarbons beds like coal and crude oil. यानी कि नेचुरल नेचुरल गैसेस के रिजर्व्स काफ़ी डीप इनसाइड हैं अर्थ के।
ये लिक्विड और solid hydrocarbons like coal and crude oil. Top five producers of natural gas are United States, Russia, Iran, Canada and Qatar, यानी कि इन देशों में सबसे ज़्यादा नेचुरल गैस का प्रोडक्शन होता है। इसका use ammonia, methanol, butane, ethane, propene और एसिटिक एसिड के प्रोडक्शन के लिए भी किया जाता है। जैसा कि हम जानते हैं कि <clears throat> एलपीजी भी इन्हीं के प्रोडक्ट्स हैं, यानी कि एलपीजी का निर्माण भी इन्हीं गैसों के थ्रू होता है। तो नेचुरल गैस तक पहुंचने के लिए हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग तकनीक या फ्रैकिंग तकनीक का यूज़ किया जाता है। इस तकनीक में high pressure water split to split apart the rock underground. The these release the natural gas what is trapped in rock formations. So rock के थ्रू इस प्रोसेस के द्वारा निकाला जाता है नेचुरल गैस को। And next type of non renewable energy is nuclear energy. So लगभग 16 परसेंट वर्ल्ड्स की इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन न्यूक्लियर एनर्जी के थ्रू होता है। Nuclear power plant use uranium as a fuel to extract energy from it, यानी कि यूरेनियम का यूज़ ये एज अ फ्यूल करते हैं एनर्जी को प्राप्त करने के लिए। न्यूक्लियर एनर्जी दो तरीके से प्राप्त होती है, न्यूक्लियर फिजन के द्वारा या न्यूक्लियर फ्यूज़न के द्वारा। Uranium 235 element is bombarded with a slow moving neutrons which break atoms and release energy. Uranium के स्लो मूविंग न्यूट्रॉन्स की बमबारी एटम्स पे की जाती है, जिसके बाद एटम से एनर्जी रिलीज होती है। इस प्रोसेस के थ्रू न्यूक्लियर एनर्जी को बनाया जाता है। तीन कंट्रीज़ यानी कि कजाकिस्तान, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया लगभग 71.2 परसेंट यूरेनियम का उत्पादन करती है या न्यूक्लियर एनर्जी का उत्पादन करती है। सो न्यूक्लियर पावर प्लांट जिसके थ्रू न्यूक्लियर एनर्जी को बनाया जाता है। So thank you for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।